नमस्कार, जनभावना टाइम्स में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं अंकिता। Telangana के लिए एक अच्छी खबर है। स्वास्थ्य और पर्यावरण को लेकर Telangana सरकार ने एक बड़ा कदम उठाया है। हैदराबाद शहर के आसपास दो नए शहरी वन पार्क खोले जाने की योजना है। ऐसे फॉरेस्ट पार्क बनकर भी तैयार हैं और जल्द ही ये आम जनता के लिए खोले जाएंगे। शहर में नियमित पार्कों के विपरीत शहरी वन पार्क भूमि के एक बड़े हिस्से में फैले हुए हैं। इन पार्कों को शमशाबाद वन प्रभाग के वन ब्लॉकों में विकसित किया गया है, जिसमें रंगारेड्डी जिले में नादेरगुल 1 और 2 आरक्षित वन ब्लॉक और शमशाबाद डिवीजन के मदन गुडा वन ब्लॉक शामिल हैं। ग्रेटर हैदराबाद नगर निगम यानी कि जीएचएमसी ये दोनों शहरी वन पार्क विकसित कर रहा है, जहां कई सुविधाओं के साथ साथ वन स्नान का भी मजा लिया जा सकता है। शिनरिन योकू पेड़ों के बीच शांत और शांत अनुभव करने की जापानी प्रथा को एक शारीरिक और मनोवैज्ञानिक व्यायाम के रूप में देखा जाता है। वन स्नान प्रकृति से जुड़े रहने के लाभों के अलावा प्रकृति की रक्षा की आवश्यकता के बारे में जागरूकता पैदा करना भी है। जीएचएमसी के शहरी जैव विविधता विंग के एडिशनल कमिश्नर वी कृष्णा ने कहा कि लोगों को शिनरिन योकू का अनुभव करने के लिए Telangana के शहरी वन पार्कों का दौरा करना चाहिए। उन्होंने कहा कि फेफड़ों के लिए ये स्थान बिल्कुल अनुकूल है और सुकून देने वाला है, साथ ही साथ तनाव को दूर करने में भी मददगार है। ये चिंता को कम करने के अलावा कई तरह का स्वास्थ्य लाभ प्रदान करता है। अन्य सुविधाओं के अलावा यहाँ चलने और साइकिल चलाने के लिए ट्रैक, योगा शेड, बच्चों के खेलने के क्षेत्र, पिकनिक क्षेत्र, बैठने की बेंच और, और गज बॉस भी होंगे। दोनों शहरी वन पार्क करीब करीब तैयार हो चुके हैं। आपको बता दें कि ये Telangana को हरित हरम के तहत राज्य को हरित बनाने की सरकार की महत्वाकांक्षी योजना का हिस्सा है। पौधारोपण के अलावा नागरिकों को एक संपूर्ण स्वस्थ रहने का वातावरण प्रदान करने के साथ साथ एक स्मार्ट, स्वच्छ, हरे, टिकाऊ और स्वस्थ शहर के विकास में योगदान देना वन पार्क को विकसित करने का मकसद है। देश और दुनिया की तमाम खबरों को विस्तार से जानने के लिए आप हमारी वेबसाइट www.thejbt.com को लॉगिन कर सकते हैं। नमस्कार।